हाई फेंड्स बारिस के दिनों में गर्मा गरम खिचरी खाना किसे नहीं पसंद है तो इसलिए आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी खिचरी रेसिपी सेयर करने जा रही हूँ जिसे बनाना है बहुती आसान और ये बहुती टेस्टी भी बनता है तो चलिए जट पर जान लेते इसे बनाने के लिए क्या-क्या चाहिए तो खिचरी को बनाने के लिए मैं यहां पे लिए हूँ कुछ वेजीटेविल्स तो vegetables में से मैं यहाँ पे ली हूँ टमाटर, beans, हरी मिर्च, गाजर और full कोफी इसके अलावा मैं एक छोटे साइज का पियाज भी ली हूँ तो आते हैं next step पे यहाँ पे हम खिचरी को बनाएंगे pressure cooker में तो cooker को गरम करके इसमें add करेंगे चार बड़े चमर शर्शो का तेल, तेल गरम हो जाया तो उसमें add करेंगे जीरा और साथ ही साथ add कर देंगे प्याज अब प्याज को color change होने तक हम fry कर लेंगे तो कुछ मिनिट fry करने के बाद जब प्याज का color change हो जाया तब हम लोग जो vegetable काटके रखे थे वो धीरे धीरे कर इसमें add कर देंगे ये सारे vegetable के अलाबा भी आप अपने पसंद के हिसाब से vegetable इसमें add कर सकते हैं तो सारे vegetable एड़ करने के बाद हम इसे fry कर लेंगे तो gas का flame high to medium में रखके इसे हम fry कर लेंगे अब उसके बाद इसमें हम add करेंगे स्वादर नमक, आदा चोटी चमच, हल्दी पाउडर, आदा चोटी चमच, कस्मिरी रेट चिली पाउडर और एक चोटा ही चमच, गरम मसाला तो मसाला add करने के पाद सारे सबजी साथ इसे थोड़ा सा चला लेंगे उसके बाद जो टमाटार हम लोग काटके रखेते वो भी इसमें add करके इसे हम mix कर लेंगे तो थोड़ा सा चला के इसे हम कुछ मिनिट fry होने के लिए रख देते हैं तब तक आजाते हैं next step पे तो अब हम लेंगे एक बोल उसमें add करेंगे एक काप चावल और उसी काप में हम लेंगे एक काप मौंग की डाल अब चावल और मौंग की डाल को अच्छी से हम साफ कर लेंगे तो इस तरह से 2-3 बार पानी से हम इसे clean कर लेंगे उसके बाद ये जो पानी है इसे drain out कर देंगे तो हमारा डाल और चावल धूल के बिल्कुल रेडी हो गिया है तो अब हम इसे भी वेजेटेविल के साथ एड़ कर देंगे इस प्रोसेस में अगर आप ख्रीचरी को बनाएंगे तो आपके ख्रीचरी बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनेगा और वेजेटेविल के साथ डाल और चावल को थोड़ा सा फ्राइ कर लेने से इसका स्वाद और भी अच्छा आजाता है तो कुछ मिनिट फ्राइ करने के बाद इसमें हम एड़ करेंगे 6 कप पानी तो ध्यान रखें यहां का पानी का मात्रा तीन गुन होगा जैसे एक कप चावल एक कप डाल का यहां पे पानी हम एड़ करेंगे 6 कप और जिस कप में हम चावल और डाल लिए थे उसी कप में हम पानी भी ले रहे हैं तो पानी एट करके इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं उसके बाद कुकर कर ढगा के इसे दो से तीन सीटी आने तक कुक कर लेंगे उसके बाद गैस कुकर देंगे आफ और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और जब यह ठंडा हो जाए तब कुकर कर ढगा के इसे ह गरम पानी गरम पानी एड़ करने से अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा लेकिन ठंडा पानी अगर एड़ करेंगे तो इसका टेस्ट भी खराब हो जाएगा और अच्छी तरह से मिक्स भी नहीं होगा तो बस हमारा खिचरी बन के रेड़ी अब है तड़के का बारी तो अब ह हलका सा color change हो जाए तब हम यह जो तरका ready करके रखे हैं वो खिच्री में add कर देंगे तो लीजिए हमारा गर्मा गरम खिच्री बन के ready to serve अब थोड़ा सा इसे mix कर लेते हैं और गैस को कर देंगे off तो चलिए अब हैं इसे serve करने की बारी मैं यह पर खिच्री को पापर के साथ serve कर रही हूं और उपर से थोड़ा घी समें add कर रही हूं आप लोग चाहे तो अचार दई के साथ भी खिच्री को serve कर सकते हैं तो फिर्ट आसा करती हूँ आज का ये खिचरी रेसिपी आप सब को पसंद आया होगा आप लोग भी घर पे इसे जरूर ट्राइ करें तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक अपना ख्याल रखे लेकिन जाने से पहले स्क्रीन पे जो आलू का अचार देख रहे हैं ये अचार ये खिचरी साथ बहुत ही टेस्टी लगता है आप लोग एक बार उसे जरूर चेक करें आसा करती हूँ पसंद आयेगा थैंक यू